नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सवाल ये आता है कि आर्किटेक्ट ज़्यादा ज़रूरी है या सिविल इंजीनियर? क्या हम सिर्फ आर्किटेक्ट के भरोसे नहीं रह सकते? क्या हमें अलग से सिविल इंजीनियर को रखने की ज़रूरत है? इस वीडियो में आपके सारे सवालों के जवाब दूंगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वीडियो अंत तक देखें। लेकिन इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है कि हम और ज़्यादा मेहनत करें और आपके लिए और बेहतरीन वीडियोज़ लाते रहें। तो बिना किसी तरीके आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि दोनों के रोल क्या है। कई लोग आर्किटेक्ट और सिविल इंजीनियर में फ़र्क नहीं जान पाते हैं, उनके लिए दोनों बराबर होते हैं। तो उन लोगों के इस डाउट को मैं पहले ही दूर कर दूं कि दोनों में रात दिन का फ़र्क होता है। अगर दोनों एक समान होते तो दो अलग डिग्री बीटेक और बीआर्क बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आर्किटेक्ट और सिविल इंजीनियर दोनों की अपनी एक अलग लाइन है। जैसे चार्टेड अकाउंटेंट और एमबीए में बहुत फ़र्क होता है, वैसे ही आर्किटेक्ट और सिविल इंजीनियर दोनों में भी बहुत फ़र्क होता है। अब आप पूछेंगे कि क्या फ़र्क होता है, तो मित्रों यह जानने के लिए आपको पहले यह जानना होगा कि दोनों का काम क्या है। मित्रों, हम आर्किटेक्ट से शुरू करते हैं कि वह क्या काम करता है। दोस्तों, आर्किटेक्ट का हिंदी में अर्थ वास्तुकार होता है। एक आर्किटेक्ट का काम होता है इमारत को अपनी कला और इमेजिनेशन से कैसे सुंदर और कंफर्टेबल बनाए। एक आर्किटेक्ट प्लानिंग करते समय यह ध्यान रखता है कि वह घर को सुंदर रखते हुए आपकी ज़मीन का ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइजेशन कर सकें, कम से कम ज़मीन की बर्बादी हो। उसके अलावा एक आर्किटेक्ट डिज़ाइन करते समय ह्यूमन डायमेंशन, मतलब उस घर में रहने वाले लोगों की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई जैसी चीज़ों को प्राथमिकता देता है। उसके अलावा कोई व्यक्ति बीमार है या वज़न में ज़्यादा है या हाइट में छोटा है तो आर्किटेक्ट उन सब पहलुओं को भी ध्यान में रखता है, क्योंकि हर व्यक्ति की अपने शरीर के हिसाब से अलग-अलग ज़रूरत होती है। क्योंकि दोस्तों, ऐसा सोना भी कोई काम का नहीं होता जिसे आप पहन ही ना सकें। जैसे कई बार लोग जो ओवरहेड कैबिनेट प्लान करते हैं वो इतना ऊपर प्लान कर देते हैं कि स्टूल पर चढ़कर उसे खोलना बंद करना पड़ता है। हम बनाते समय तो ये सोचते हैं कि एडजस्ट कर लेंगे, लेकिन थोड़े समय बाद हमें उससे चिढ़ होने लग जाती है। उसके बाद स्पेस प्लानिंग भी एक महत्वपूर्ण बात होती है। जैसे एक इंसान को आराम से रहने के लिए कितनी स्पेस चाहिए। उदाहरण के तौर पर घर में कोई भी मेहमान आए तो आपने किचन ऐसी जगह बना दी जो ड्राइंग रूम से बहुत ज़्यादा दूर है। ऐसे में जब सर्दी का टाइम होगा तो आप चाय बनाकर लाएंगे तो आधी तो बीच में ही ठंडी हो जाएगी। ऊपर से हर छोटी बात में आपको लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा। जैसे मान लो चाय के बाद आपको बिस्कुट लाना पड़ गया, फिर जब मेहमानों ने चाय पानी कर लिया तो उसके बर्तनों को ले जाना पड़ गया, तो इस बीच आपको गुस्सा आने लगेगा। हालांकि पहले तो आपको इतना महसूस नहीं होगा, शुरुआत में आपको इतना गुस्सा नहीं आएगा, लेकिन धीरे धीरे आपका दिमाग ख़राब होने लगेगा। इसलिए हर चीज़ की प्रॉपर प्लानिंग ज़रूरी है और वो आपको एक आर्किटेक्ट ही सही से करके दे सकता है। जो लोग इन बातों को नहीं जानते वो किसी भी चीज़ को कहीं भी प्लान कर देते हैं, जैसे किसी ने रास्ते में फर्नीचर प्लान कर दिया। अब आप जब भी जल्दी में होंगे तो फर्नीचर से ज़रूर टकराएंगे। इसलिए चाहे फर्नीचर हो या रूम किचन प्लान करने हो, एक आर्किटेक्ट इन सब चीज़ों का ध्यान रखता है। साथ ही उसका जोर वास्तुशास्त्र पे भी होता है, क्योंकि दोस्तों हम भारतीयों की ज़िंदगी में वास्तुशास्त्र एक मुख्य रोल निभाता है और एक आर्किटेक्ट को प्रॉपर वास्तु पढ़ाया जाता है। अगली चीज़ है कलर थ्योरी। दोस्तों अगर आप आर्किटेक्ट से घर बनवाते हैं तो वो आपके घर में कलर थ्योरी का इस्तेमाल करता है। दोस्तों बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए क्षमा चाहता हूँ, तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये सब क्या बोल रहा हूँ, human dimension, colour theory, space planning. तो दोस्तों सब कुछ पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी आप कलर थ्योरी का शॉर्ट में मतलब समझ लो। विज्ञान और वास्तु का पालन करते हुए घर में रंगों का इस्तेमाल करना। दोस्तों यदि आप इन चीज़ों को बहुत हल्के में ले रहे हैं तो मैं बता दूं कि ये छोटी छोटी चीज़ें ही आपकी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। अगर आपने गलत रंग का इस्तेमाल किया तो हो सकता है कि आप हर बार बीमार रहने लगें। इसको वास्तु के साथ साथ साइंस भी मानता है। जब हम इसके बारे में पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊंगा। अभी आप ये जान लो कि मैंने यहाँ सिर्फ कुछ ही पॉइंट्स बताए हैं, और भी बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जो आर्किटेक्ट द्वारा ध्यान में रखे जाते हैं और ये आपके लिविंग एक्सपीरियंस को चार चांद लगा देते हैं। दोस्तों एक बात और बता दूं कि आर्किटेक्ट का चलन भारत में आज से ही नहीं, हज़ारों सालों से है। कुछ लोग ये सोचते हैं कि आर्किटेक्ट सिर्फ अंग्रेज लेकर आए, तो ये उनकी गलतफहमी है। मैं आर्किटेक्ट के ऊपर जब अलग से वीडियो बनाऊंगा तो उसमें उनकी हिस्ट्री वगैरह सब बताऊंगा जो हमसे छुपाई गई। तो दोस्तों ये तो हो गई आर्किटेक्ट की बात। अब आते हैं सिविल इंजीनियर पर कि सिविल इंजीनियर करता क्या है, हमें इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। दोस्तों एक सिविल इंजीनियर का ज़्यादातर focus structure, estimation and costing, cost cutting और साइट पर वर्क को एग्जीक्यूट करवाना होता है। इसके अलावा बिल्डिंग मटेरियल सिलेक्शन और बिल्डिंग की क्वालिटी को बनाए रखने में भी सिविल इंजीनियर का बहुत बड़ा योगदान होता है। मतलब आप लोगों को शॉर्ट में बताऊं तो जहां आर्किटेक्ट घर को सुंदर और कंफर्टेबल बनाता है, वहीं एक सिविल इंजीनियर घर को मजबूत और कम पैसे में बनाने में सहायक होता है। अब आप पूछेंगे कि क्या हम आर्किटेक्ट से ये काम नहीं करवा सकते या सिविल इंजीनियर से घर का प्लान नहीं बनवा सकते हैं? तो जवाब है जी बिल्कुल करवा सकते हैं, लेकिन उसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम है। वो है कि सिविल इंजीनियर नक्शा तो बना सकता है, लेकिन उसमें वो बात नहीं होती। दोस्तों मैं खुद एक सिविल इंजीनियर हूँ, लेकिन जो सच है वह स्वीकारना चाहिए। मित्रों हमें भी प्लानिंग करना, नक्शा बनाना सब सिखाया जाता है ताकि कोई भी सिविल इंजीनियर किसी छोटे प्रोजेक्ट का नक्शा बना सके। लेकिन हमारे सिलेबस में ड्राइंग पर बस 10% फोकस होता है और 90% column, beam, footing, slab, transportation, highway, railway, sewage, irrigation, estimation, costing ऐसी चीज़ों पर सिविल इंजीनियर का ज़्यादा फोकस होता है। और वहीं आर्किटेक्ट की 90% पढ़ाई शीट के इर्द गिर्द घूमती है। हालांकि उन्हें भी स्ट्रक्चर पढ़ाया जाता है, लेकिन सिर्फ इतना पढ़ाया जाता है कि छोटे मोटे घर का स्ट्रक्चर खुद डिज़ाइन कर सकें। मतलब हमारा और उनका केस वाइसा वर्सा है।
आर्किटेक्ट साइट के स्ट्रक्चर को अच्छे से एग्जीक्यूट नहीं करवा सकता और इंजीनियर इतना अच्छा नक्शा नहीं बना सकता। अब आपका सवाल होगा कि जी ठीक है, आर्किटेक्ट और इंजीनियर दोनों घर के लिए ज़रूरी है, लेकिन हमारे पास इतने पैसे नहीं कि हम दोनों हायर कर सकें, तो अब क्या करें, किसको हायर करें? तो दोस्तों आपके ज़्यादा खर्चा ना हो इसलिए आपको एक ऐसा आर्किटेक्ट ढूंढना है या ऐसा सिविल इंजीनियर ढूंढना है जो टीम बनाकर काम करता हो और जिसको पूरा एक्सपीरियंस हो। मतलब यदि आप कोई आर्किटेक्ट ढूंढे तो ऐसा आर्किटेक्ट ढूंढे जिसके पास स्ट्रक्चर इंजीनियर, इंटीरियर डिज़ाइनर, इन सब की टीम हो। वैसे ही यदि आप कोई सिविल इंजीनियर ढूंढे तो ऐसा सिविल इंजीनियर ढूंढे जिसके पास बेहतरीन आर्किटेक्ट और इंटीरियर डिज़ाइनर हो, जो नक्शा बनवाने से लेकर साइट पर स्ट्रक्चर को एग्जीक्यूट करने तक पूरा काम देख सकें। दोस्तों बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं कि आर्किटेक्ट का काम एक सिविल इंजीनियर भी कर सकता है और एक सिविल इंजीनियर का काम आर्किटेक्ट भी कर सकता है, लेकिन Friends ये झूठ है। यदि आपको एक सिंपल छोटा सा घर बनाना है, ऐसे केस में आप किसी एक से भी काम चला सकते हैं। जैसे कोई सिंपल सा हॉल बनाना है या कोई छोटी दुकान बनानी है तो उसमें आर्किटेक्ट क्या ही अपनी क्रिएटिविटी दिखा लेगा। लेकिन मित्रों यदि आपको घर बिल्कुल हटके बनाना है तो आपको दोनों की आवश्यकता पड़ेगी। अगर आपके पास बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप कोई भी बड़ी फर्म में जाएंगे तो ऑटोमेटिक आपको उनके ऑफिस में architect, civil engineer, interior designer, electrical engineer, plumbing के लिए अलग बंदा, थ्री डी मॉडलिंग और ड्राफ्टिंग के लिए अलग बंदा, ये सब मिल जाएंगे। ऐसी जगह आपको प्लान से लेकर पूरा सेक्शन एलिवेशन, स्ट्रक्चर की ड्राइंग्स, इंटीरियर और एक्सटीरियर की three D modelling, furniture layout, electrical drawing और प्लम्बिंग की ड्राइंग, ऐसे सभी प्रकार की ड्राइंग आपको एक जगह मिल जाएगी। आपको जगह जगह नहीं भटकना पड़ेगा। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो, उम्मीद है आपको सब समझ में आ गया होगा। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि आपके सभी सवालों का जल्दी से जल्दी जवाब दे सकूँ। यह सीरीज़ खत्म होने के बाद मैं दोनों पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें दोनों की हिस्ट्री, उनके काम करने का तरीका, प्राचीन से लेकर आज तक के ज़माने तक का मैं सब बताऊंगा। और जिन लोगों के मन में यह सवाल है कि हम करियर के रूप में किसे चुनें, आर्किटेक्चर या इंजीनियरिंग, तो इसका जवाब भी मैं अपनी आने वाली वीडियोस में दूंगा। तो मिलेंगे आपसे इस सीरीज़ की अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।